सो हेलो गाइस, मैं हूं आयुष और मैं तुम सभी का स्वागत करता हूं एनिमे एक्सप्लेनर यूट्यूब चैनल के एक और ब्रांड न्यू वीडियो में। और आज के वीडियो में हम लोग एक्सप्लेनेशन करने वाले हैं होरीमिया एनिमे सीरीज के एपिसोड थर्ड को। So now without wasting any more time let's get on to the explanation. Episode एक फ्लैशबैक से शुरू होता है जिसमें हम देखते हैं कि मियामुरा अपने बचपन से ही बहुत ज़्यादा अकेला रहा है, उसके दोस्त नहीं रहे एंड वो लाइक लोनर टाइप का बंदा रहा है बचपन से। टीचर सारे बच्चों को कहती है कि आप सब हैंडशेक करके अपने अपने पार्टनर्स चूज कर लो, बट मियामुरा को कोई भी नहीं चूज करता। टीचर बोलती है अरे मियामुरा अकेला रह गया, क्या इसे कोई नहीं चूज करेगा? तो सारे बच्चे बोलते हैं कि नहीं, मियामुरा बहुत ही वियर्ड है, अजीब है। नेक्स्ट सीन में हम मियामुरा के मिडिल स्कूल डेज को देखते हैं जहाँ पे इस बार टीचर एक साइंस एक्सपेरिमेंट के लिए सारे बच्चों को फाइव फाइव के ग्रुप में होने को बोल रही होती हैं, मतलब सारे बच्चे फाइव फाइव का ग्रुप बना के हो जाए। एंड इस बार भी मियामुरा अकेला रह जाता। सारे बच्चे मियामुरा का मजाक उड़ाते हैं। आगे हम देखते हैं मियामुरा अपने घर पे होता है, तभी वो एक सेफ्टी पिन को उठा के अपने कानों में खुद से छेद कर लेता है और बोलता है कि स्कूल एक बहुत ही थका देने वाली प्लेस। इसके बाद हमें हाई स्कूल के शुरुआती दिनों का समय दिखाया जाता है जहाँ पे हम देखते हैं कि कुछ लड़कियाँ मियामुरा के बारे में बात कर रही होती हैं, बोल रही होती हैं कि ये बंदा कितना ज़्यादा ग्लूमी है और अगर इस वर्ल्ड में डिप्रेशन अवार्ड नाम की अगर कोई चीज़ होगी तो वो इसी बंदे को मिलेगी। तभी होरी उनके पास आती है और बोलती है तुम लोग किसके बारे में बात कर रही हो? तो वो लड़कियाँ बताती हैं कि हम लोग मियामुरा के बारे में बात कर रहे हैं। होरी बोलती है कि मियामुरा ये कौन है, अभी तक तो मैंने इसका नाम नहीं सुना था। वो लड़कियां सरप्राइज्ड होती हैं एंड बोलती है तुम कौन सी दुनिया में जी रही हो, हम उस बंदे के बारे में बात कर रहे हैं। इसके बाद होरी डायरेक्टली जाके मियामुरा से बात करती है। हम देखते हैं जब होरी आ रही होती है तब मियामुरा अपने हाथ में किसी चीज़ को लिए हुए होता है, बट जैसे ही होरी मियामुरा के पास आती है तो मियामुरा गलती से उस चीज़ को अपने हाथ से ड्रॉप कर देता है। होरी आके बोलती है कि मियामुरा तुम्हें मालूम है कि नेक्स्ट क्लास में हम लोग ग्रुप प्रोजेक्ट पे वर्क करेंगे। मियामुरा बोलता है अच्छा मुझे ये बात नहीं मालूम थी। इसके बाद होरी मियामुरा को बोलती है कि मैंने सुना है कि लोग तुम्हारे बारे में बात करते हैं कि तुम एक वियर्ड, लोनर, ग्लूमी और डिप्रेस्ड टाइप के बंदे हो, बट अब जब मैं तुमसे बात कर रही हूँ तब तुम मुझे तो बिल्कुल नॉर्मल लग रहे हो। मियामुरा इस चीज़ को सुनकर शॉक हो जाता है कि होरी दूसरे लोगों की तरह मियामुरा को एक वियर्ड पर्सन नहीं समझ रही, जिसके चक्कर में मियामुरा खुद होरी को एक वियर्ड पर्सन समझने लगता है। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर प्रेजेंट में आ जाता है जहाँ पे हम देखते हैं कि सारे बच्चे अपनी अपनी क्लासेस चेक कर रहे होते हैं कि इस बार वो कौन कौन सी क्लासेस में है। And fortunately Hori, Miyamura and उनके बाकी सारे दोस्तों को सेम क्लास ही मिली है। सब लोग इस चीज़ को देख के खुश हो जाते हैं एंड थोरू बोलता है कि ये सब हमारी प्यार की ताकत का कमाल है। मियामुरा बोलता है इसका क्या मतलब है, और बैकग्राउंड में खड़ी दो लड़कियां सोच रही होती हैं कि शायद इन दोनों का अफेयर चल रहा है। तभी यूकी और होरी भी वहां पे आ जाती हैं। वो लोग उससे पूछती हैं कि तुम लोगों की क्लासेस तुम्हें मिल गई, एंड वो लोग बोलते हैं हाँ हम सब एक क्लास में हैं। इसके बाद वो सब आपस में बातचीत करने लगते हैं एंड मियामुरा मन ही मन सोचता है कि मैं इन लोगों के ग्रुप में तो हूँ, पर क्या मैं इन लोगों की फ्रेंडशिप का पार्ट हूँ। आगे हमें क्लास का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे टीचर बोल रही होती है कि ग्रुप प्रोजेक्ट के लिए सारे बच्चे अपने अपने ग्रुप्स बना लो एंड मियामुरा इस चीज़ को सुन के उदास हो जाता है क्योंकि उसे अपना पास्ट याद आ जाता है कि कैसे पास्ट में उसे कोई भी अपने ग्रुप में इनवाइट नहीं करता था, अपने ग्रुप में ऐड नहीं करता था। मियामुरा अपने पास की ये सारी बातें याद कर ही रहा होता है, पर तभी थोरू, होरी, यूकी अपनी अपनी सीट्स को मियामुरा की सीट से मर्ज कर लेती हैं। सब साथ में मिलकर प्रोजेक्ट करने लगते हैं। मियामुरा इस चीज़ से बहुत ज़्यादा शॉक्ड और सरप्राइज्ड हो जाता है क्योंकि आज से पहले उसके साथ ऐसा कभी भी नहीं हुआ था। अगले सीन में हम मियामुरा को स्कूल की छत पे देखते हैं, जहाँ पे वो फिर से अपने मन में यही सोच रहा होता है कि क्या मैं इन लोगों का फ्रेंड हूँ। पर तभी थोरू वहाँ पे आ जाता है तो मियामुरा उससे बोलता है सब कुछ ठीक है ना? तो थोरू बोलता है हाँ सब कुछ ठीक है, बस पीरियड्स थोड़े से इधर उधर हो गए हैं और मैं बस तुम्हें ऐसे ही ढूंढ रहा था। आगे थोरू मियामुरा से बोलता है कि मियामुरा मुझे तुम्हारी हेल्प चाहिए, बट मियामुरा थोरू को शांत होकर बस देखता रहता है। एंड जब थोरू बोलता है तो बताओ मियामुरा क्या तुम मेरी मदद करोगे, तब मियामुरा को होश आता है और वो बोलता है कि क्या कहा तुमने। एंड थोरू शर्मा जाता है कि अभी तक क्या मैं सिर्फ अपने आप से बात कर रहा था। आगे मियामुरा बोलता है कि वैसे मुझे भी तुमसे कुछ पूछना था, तुम मेरे बारे में क्या सोचते हो। थोरू बोलता है पहली बात इस टाइप के क्वेश्चंस ऐसी तरीके से लोगों से मत पूछा करो, बहुत ही ज़्यादा क्रीपी लगता है मुझे, ये बात बहुत ज़्यादा अनोइंग लगती है कि आजकल तुम इतना ज़्यादा होरी के साथ हैंग आउट करते हो और ये बात बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटिंग है कि तुम कभी भी अपने मन की पूरी बातें लोगों से नहीं बोलते। तुम बहुत ही ज़्यादा वियर्ड हो, पर जब तुम अपने चश्मे उतार के अपने बालों को पीछे बांध लेते हो तब तुम इतने ज़्यादा खूबसूरत लगते हो कि बहुत सारी लड़कियां तुम्हारे सामने फेल हो जाए। मियामुरा इन सब चीज़ों को सुन के बोलता है कि अच्छा फिर मैं एक वियर्ड प्रिटी बॉय टाइप का लड़का हूँ। हम्म। इसके बाद थोरू मियामुरा से बोलता है कि एक्चुअल में मैं भी जानना चाहता हूँ कि तुम मेरे बारे में क्या सोचते हो, तुम उन गिने चुने लोगों में से एक हो जो अभी भी मुझे मेरे सरनेम से बुलाते हैं। मियामुरा थोरू को उसको उसके फर्स्ट नेम से बुलाता है बट तुरंत ही शर्मा जाता है। तो थोरू बोलता है कि अगर तुम मेरे फर्स्ट नेम को बोलने के बाद इतना ज़्यादा शर्माओगे तो मत ही बोलो, बाप रे तुम कितने ज़्यादा वियर्ड हो। तो मियामुरा बोलता है सॉरी वियर्ड होने के लिए, बट तभी थोरू बोलता है कि अरे अरे मैंने तुम्हें वियर्ड बोला है, ये नहीं बोला कि तुमने कोई ख़राब काम किया या फिर बुरा काम किया जिसके लिए तुम मुझे सॉरी बोल रहे हो। मियामुरा मन ही मन बोलता है कि काश मैं दस साल पीछे जाके अपने पुराने वाले सेल्फ से यही सेम बात कह पाता। आगे हम देखते हैं जब वो दोनों क्लास में वापस आते हैं तब होरी उन दोनों को मारती है और पूछती है कि अभी तक तुम लोग कहाँ पे थे। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर नेक्स्ट डे स्कूल पे चला जाता है, जहाँ पे हम देखते हैं कि जब मियामुरा और थोरू मिलते हैं तब मियामुरा थोरू को फिर से उसको उसके सरनेम से ही बुलाता है, जिसकी वजह से थोरू समझता है कि अरे भाई ये बंदा कभी नहीं बदलने वाला। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर होरी के घर की तरफ चला जाता है, जहाँ पे हम देखते हैं होरी का छोटा भाई शोटा उससे बोल रहा होता है चलो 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 मुझे स्कूल छोड़ने जल्दी चलो। आगे हम देखते हैं होरी कैफेटेरिया में अकेली बैठी हुई होती है, तभी रेमी उसके पास आती है और उससे बातचीत करने लगती है। देन उससे पूछती है क्या तुम और मियामुरा डेट कर रहे हो क्योंकि तुम उसकी गर्लफ्रेंड की तरह बिहेव करती हो। होरी कहती है नहीं मैं उसकी गर्लफ्रेंड नहीं हूँ। तो रेमी बोलती है चलो सही है, तो फिर तुम्हें कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी ना कि अगर मैं मियामुरा को अपना बॉयफ्रेंड बना लूँ, उसके साथ रिलेशनशिप में आ जाऊँ। बट होरी जवाब देती है कि नहीं तुम उसके साथ रिलेशनशिप में नहीं आ सकती, तुम उसकी गर्लफ्रेंड नहीं बन सकती। रेमी बोलती है कि तुमने अभी अभी कहा कि तुम उसकी गर्लफ्रेंड नहीं हो तो फिर तुम्हें क्या प्रॉब्लम हो सकती है। बट होरी जवाब देती है कि नहीं तुम उसकी गर्लफ्रेंड नहीं बन सकती, तुम उसके साथ रिलेशनशिप में नहीं आ सकती, मियामुरा सिर्फ मेरा है, तो सिर्फ मेरा है। एंड इतना बोलते ही होरी वहाँ से चली जाती है। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर होरी के घर की तरफ चला जाता है, जहाँ पे हम देखते हैं मियामुरा आया हुआ होता है। एंड हम लोगों को मालूम चलता है कि अब शोटा के मिडिल स्कूल्स चालू हो गए हैं, जिसकी वजह से Shota most of the time अब बाहर खेलता कूदता रहता है, जिसकी वजह से अब होरी और मियामुरा को बहुत ही ज़्यादा और बहुत ही सारा समय अकेले बिताने को मिलता है। हम देखते हैं होरी और मियामुरा हॉरर मूवीज़ देख रहे होते हैं। मियामुरा को ये हॉरर मूवीज़ बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही होती हैं, वो इन हॉरर मूवीज़ से डर रहा होता है, बट होरी ज़बरदस्ती मियामुरा को ये हॉरर मूवीज़ दिखाती है। मूवीज़ देखते देखते होरी और मियामुरा एक दूसरे के हाथों को कंपेयर करना स्टार्ट कर देते हैं। एंड इसके बाद हमें एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है जहाँ पे स्कूल में भी ये लोग यही कर रहे होते हैं, एक दूसरे के हाथ को कंपेयर कर रहे होते हैं कि इसका हाथ कितना बड़ा है। सीन वापस से प्रेजेंट में आता है, जहाँ पे हम देखते हैं कि होरी मियामुरा को बोल रही होती है कि मियामुरा मुझे तुम्हारे हाथ बहुत ही पसंद है। मियामुरा भी होरी को बोलता है कि मुझे भी तुम्हारे हाथ बहुत ही पसंद है होरी। एंड इसके बाद ये दोनों एक दूसरे के हाथ पकड़ के पूरी मूवी को कंप्लीट करते हैं। पर शोटा जब घर वापस आ जाता है तब ये दोनों नॉर्मल बिहेव करने लगते हैं। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर स्कूल की तरफ चला जाता है, जहाँ पे हम देखते हैं रेमी साकुरा से सारी बातें बता रही होती है जो कि होरी के साथ हुई होती है। वो उसे बताती है कि कैसे वो सिर्फ मजाक कर रही होती है मियामुरा के बारे में कि मैं उसे अपना बॉयफ्रेंड बना लूँ, उसके साथ रिलेशनशिप में आ जाऊँ, बट पता नहीं क्यों होरी सीरियस हो। वो ये सारी बातें बता साकुरा को रही होती है, बट थोरू भी सुन लेता है। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर नेक्स्ट डे स्कूल की तरफ चला जाता है, जहाँ पे जब मियामुरा क्लास में आता है तो होरी एंड यूकी उसके फेस पे चोट नोटिस करती हैं। वो लोग उससे पूछती हैं ये तुम्हारे फेस को क्या हुआ, किसने मारा तुम्हें? मियामुरा बताता है मुझे थोरू ने मारा। होरी से सुन के बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है, वो बोलती है उसकी हिम्मत कैसे हुई। मियामुरा उसे समझाने की कोशिश करता है कि नहीं ऐसी बात नहीं है। इसके बाद थोरू क्लासरूम में आता है तो हम देखते हैं उसे और भी ज़्यादा चोट लगी हुई होती है। इसके बाद एक फ्लैशबैक आता है जिसमें हम देखते हैं कि थोरू मियामुरा को बोल रहा होता है कि मेरी बात मानो, होरी तुम्हारे प्यार में गिर चुकी है। मियामुरा इस बात से डिसएग्री कर रहा होता है। उन लोगों के बीच में थोड़ी और देर तक आर्ग्यूमेंट चलती है, जिसकी वजह से गलती से थोरू मियामुरा को मार देता है। एंड मियामुरा सोचता है कि ये गुस्से में मुझे मार रहा है, तो मियामुरा भी थोरू को मारने लगता है। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर प्रेजेंट में आ जाता है, जहाँ पे हम देखते हैं मियामुरा यूकी से बोल रहा होता है कि नहीं सारी गलती मेरी है, मेरी वजह से फाइट चालू हुई। एंड थोरू होरी से बोल रहा होता है कि नहीं सारी गलती मेरी है, मेरी वजह से फाइट चालू हुई। होरी थोरू से बोलती है फिर तो तुम्हें मालूम है तुम्हें क्या करना है, उससे जाके सॉरी बोलो एंड मैटर क्लोज करो। इसके बाद हम देखते हैं होरी और यूकी आपस में इन दोनों के बारे में बातचीत कर रही होती है। एंड हम लोगों को मालूम चलता है कि मियामुरा ने यूकी को बता दिया था कि वो दोनों होरी के ऊपर बात कर रहे थे, बट उससे कहा था कि तुम ये बात होरी को मत बताना। एंड आगे हम देखते हैं कि मियामुरा थोरू के पास जाता है एंड ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो गाइस बस यही था वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कर देना, चैनल पे नया सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। मैं मिलूंगा तुम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।